जय हिंद friends, welcome to Centurion Defence Academy. Recently आपने सुना होगा कि parliament में एक बहुत ज़बरदस्त अटैक हुआ। आपने देखा होगा बहुत सारे इमेजेस जिसमें पूरा का पूरा parliament धुआं धुआं हो गया। ये एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी कंसर्न है हमारे parliament को लेके। इससे पहले भी 2001 में हमारे यहाँ parliament में आतंकवादियों ने हमला किया था। कुछ उसी तरीके के हमले को दोहराने की कोशिश की गई अभी 13 दिसंबर 2022 को। ये बहुत बड़ा इशू है। देखने में इशू आपको बहुत छोटा लग सकता है, हो सकता है कि एक ऑर्डिनरी सी घटना हुई हो, लेकिन ये बहुत बड़ा इशू है। जिन लोगों ने parliament के अंदर जाकर उस प्रकार से गैस के कैनिस्टर्स खोले, एक प्रकार से आतंकवादी हमला है। हमारे 140 करोड़ की जनसंख्या पर हमला है। ये एक बहुत बड़ा हमला है। इस वीडियो में हम डिटेल से समझेंगे कि क्या कुछ हुआ है parliament में 13 दिसंबर को और 13 दिसंबर 2001 को सेम डेट में हमारे parliament में किस प्रकार से हमला किया गया था, उसकी भी कहानी सुनाऊंगा आज के इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि आपको वीडियो अच्छी लग रही है। ऐसे ढेर सारे वीडियोस के लिए आपको क्या करना है, आपको कमेंट करना है। नाउ शुरुआत करते हैं, हुआ क्या है। एक्चुअली हुआ यह है कि जैसे आपके स्क्रीन पे इमेज दिखाई दे रहा है, इसमें क्या हो रहा है आप देख रहे हैं कि parliament की जो नई बिल्डिंग है ना, नई बिल्डिंग में दो व्यक्ति मिलकर क्या किए, जाके अपने जूतों में गैस कनेक्टर जो रखे हुए थे, गैस के डिब्बे रखे हुए थे, गैस के शीशियां रखी हुई थी, उसको उन्होंने खोल दिया। और कुछ इस प्रकार, जिस प्रकार आपको इमेज में दिखाई दे रहा है, कुछ इस प्रकार जो है वहां पर धुआं धुआं हो गया, पूरा येलो येलो हो गया parliament. और अगर ये गैस किसी भी प्रकार से केमिकल वेपन होता तो क्या होता, 545 एमपी नहीं मरते, 140 करोड़ देशवासियों के ऊपर हमला हो जाता। ये बहुत बड़ी बात है। हम आपको ये बात समझना होगा कि ये बहुत बड़ा घटना है और इसको ऑर्डिनरी घटना का जैसे आपको ट्रीट नहीं करना है। आपको पता है कि इसी डेट पर 13 दिसंबर 2001 में क्या हुआ था, आपको पता है कि इंडियन parliament पे हमला किया गया था। लश्कर ए तैयबा के 5 आतंकवादियों ने indian parliament पे हमला कर दिया था। कुछ उसी प्रकार की सोच रखने वाले ये लोग हैं जिन्होंने आज यानी कि 13 दिसंबर 2023 को indian parliament पे हमला किया। ये एक बहुत बड़ी बात है, हम आपको समझना होगा कि ये एक प्रकार का आतंकवादी घटना था। ठीक है, तो इस प्रकार जैसे आपके स्क्रीन के इमेज में दिखाई दे रहा है कि पूरा का पूरा parliament येलो येलो हो गया। स्क्रीन पे फिर से फोकस कीजिए, आप देखेंगे कि एक व्यक्ति है यहां पर। ये व्यक्ति क्या कर रहा है, जूतों में क्या करके रखा है इसने, गैस कैनिस्टर्स रखा हुआ है और ऐसे मेज पर जो जहां पे बैठते हैं हमारे एमपीज वहां पर ही उछल रहा है।
विजिटर जो गैलरी होती है वहां से कूद पड़ा ये व्यक्ति, और उसके बाद इसने क्या किया, इसके बाद उसने अपने हाथों से गैस कनिस्टर खोल दिए। और अगर उसमें किसी प्रकार से केमिकल वेपन होता, जो कि नहीं था, हमारे एमपी बिल्कुल सेफ हैं, लेकिन अगर होता, इजराइल, लेबनान, सीरिया का बहुत सारा एग्जाम्पल आप देख सकते हैं जहां पर गैस से हमला किया गया था, लाखों के लाखों लोग एकदम चंद मिनटों में खत्म हो गए थे। Gas leak tragedy, Bhopal gas tragedy याद है, गैस की तो घटना थी। अगर मान लो ये गैस किसी प्रकार से पॉइजनस गैस होता तो जितने एमपी थे सब मारे जाते, और सिर्फ एमपी नहीं मरते, देश के 140 करोड़ लोगों की हत्या के बराबर इनकी जो अपराध था। इसी के चलते भारत सरकार ने इनके ऊपर मिलिट्री लॉ लगा दिया, मतलब इनके ऊपर एक टेररिस्ट लॉ लगा दिया, जिसके बाद इनको टेररिस्ट के तौर पे घोषित भी किया जाएगा और एक केस चलेगा इनके ऊपर। लेकिन ये मनसा इतनी छोटी नहीं होनी चाहिए। मनसा सिर्फ इनको सजा देना नहीं, इसके पीछे के मास्टरमाइंड को पकड़ना एक बहुत बड़ी मनसा होनी चाहिए। गवर्नमेंट को कोशिश करना चाहिए कि पता करें कि किस व्यक्ति ने यह काम करवाया है, किसकी मनसा है जो indian parliament में अभी भी निगाह बना के बैठा हुआ है। 2001 याद कीजिए, 2001 की वो घटना जब लश्कर तैयबा के 5 लोगों ने हमला किया था। सेम डेट चुनने का क्या रीजन था? अगर सेम डेट चुना गया है तो इसके पीछे की मंशा समझिए, ये भी आतंकवादी हैं, सोच आतंकवादियों से इनकी मिलती है। अगर आतंकवादियों से इनकी सोच नहीं मिलती तो सेम डेट नहीं चुनते, सरदार भगत सिंह वाला डेट चुन लेते। अगर इनको किसी तरीके से किसी को जगाना था, बहरों को सुनाना था, अगर ये वाला कॉन्सेप्ट था, ये किसी प्रकार से स्वतंत्रता सेनानी बनने की कोशिश कर रहे थे, तो इनको डेट दूसरी चुननी चाहिए। आज की डेट 13 दिसंबर 2001 की डेट से बिल्कुल मैच करती थी 13 दिसंबर 2023 की डेट। डेट बड़ी मैच कर रही है। डेट मैच करने से इसकी मानसिकता पता चल रही है कि ये भी किसी तरीके से आतंकवादी ही मानसिकता से प्रेरित थे। और यही नहीं, parliament के बाहर भी आपने देखा होगा कि इस प्रकार के गैस कनस्टर्स खोले गए सेम डेट में, 13 दिसंबर 2023 की डेट में। इसके अलावा आपको समझना होगा, ये बहुत बड़ी बात है, 2001 में क्या हुआ था? 2001 में आपको पता है कि इस प्रकार हमारे 9 से ज़्यादा जो शहीद थे, हमारे पुलिस वाले थे, वो शहीद हुए थे 2001 की घटना में 13 दिसंबर को। और इसी के चलते क्या किया गया था, इसी के चलते इनको फांसी दिया गया था। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट घटना है, बड़ी इंपॉर्टेंट घटना है। आपको पता होना चाहिए कि ये जो व्यक्ति है, ये व्यक्ति, आप कमेंट सेक्शन में बताइए इसका नाम क्या है, बहुत फेमस पर्सनालिटी, इसको फांसी 13 सालों बाद दिया गया, ठीक है। तो इस व्यक्ति का पूरा जो गेम था, ठीक है, पूरा गेम इसी व्यक्ति का था, पूरा मास्टरमाइंड यही व्यक्ति था। इसको गिरफ्तार किया गया और उसके बाद क्या किया गया, इसको फांसी दी गई। ओके, तो इतनी बात अगर समझ में आई तो अब मैं थोड़ा सा आपको विजिटर रूल समझा देता हूँ। विजिटर रूल क्या होता है, parliament में एंट्री करने का कुछ रूल होता है। अगर आप विजिटर हैं, देखो कोई ऑर्डिनरी आदमी क्या होता है, parliament में ऐसे दाखिल नहीं हो सकता है, parliament में ऐसे दाखिल नहीं हो सकता। होता क्या है इसके लिए, इसके लिए आपको विजिटर पास चाहिए होता है। विजिटर पास जनरली 2 दिन पहले या 1 घंटे पहले जारी होता है। विजिटर गैलरी होती है और विजिटर पास होता है। गैलरी में एंट्री करनी है तो आपको 2 घंटे पहले पास जारी होता है, लेकिन अगर विजिटर चैम्बर में बैठना है तो आपको 2 दिन पहले पास मिल जाएगा। लेकिन इस पास को लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपने एमपी से संपर्क करना पड़ेगा। वो कहेंगे कि हाँ मैं आपको जानता हूँ, आप मेरे रिलेटिव हैं या हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट क्षेत्र के व्यक्ति हैं जिनको मैं जानता हूँ किस तरीके से का आपका आपराधिक रिकॉर्ड नहीं है, आप बहुत अच्छे व्यक्ति हैं। तो क्या होता है, हमारे एमपी साहब उनके लिए parliament में अर्जी लगाते हैं कि भैया ठीक है, इस व्यक्ति को parliament में बैठ के जाना है, आप एक विजिटर पास निकाल दीजिए। जब एमपी की बात सब कुछ ठीक लगती है तो क्या होता है, तुरंत जो है parliament के अंदर जो प्रोसीजर है वो होते हुए उनके लिए एक विजिटर पास रिलीज किया जाता है। लेकिन नॉर्मल व्यक्ति को नहीं, जिनको कोई नहीं जानता उनके लिए नहीं जाके आप टिकट खरीद सकते हैं, ऐसा नहीं होता है। आपको एमपी से संपर्क करना पड़ेगा, लेकिन विजिटर गैलरी तक पहुंचने के लिए आपको और सोर्स पावर लगाना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा करीबी होंगे आप एमपी के, तभी आप जा सकते हैं विजिटर गैलरी के अंदर। लेकिन समस्या यहाँ और खड़ी होती है। इसमें समस्या ये होती है कि जो ये दो व्यक्ति थे, ये विजिटर गैलरी तक पहुंचे और गैलरी से पहुंच के वो एमपी के चेंबर में कूद गए, ऊपर से कूदे हैं, एकदम ऊपर से कूद गए हैं। ये बड़ी बात है। कैसे सिक्योरिटी कंसर्न, कैसी मतलब सिक्योरिटी थी कि पहचान नहीं पाए कि जूतों में इन्होंने कुछ रखा हुआ है। अगर आप parliament में जाएंगे ना, कभी जाने का मौका मिलेगा तो आप थक जाएंगे, इतनी सिक्योरिटी है। मैं गया हूं, आप थक जाएंगे, इतनी सिक्योरिटी, इतनी सिक्योरिटी रहती है parliament में। लेकिन ये कैसे हो गया, कैसे हो गया कि जूतों से इन्होंने छिपा के रखा और पता नहीं चला किसी को, कानों कान खबर नहीं लगी, अंदर तक पहुंच गया। केमिकल वेपन होता तो क्या होता, बहुत सारे लोग मारे जाते। दो इंपॉर्टेंट रूल्स आपको समझाना चाहता हूं, जो कि rules of rules of procedure and conduct of business in Lok Sabha में लिखा हुआ है। दो इंपॉर्टेंट रूल, क्वेश्चन यहां से आ सकता है। Rule number 386 and rule number 387। Rule number 386 जो लोकसभा है उनके स्पीकर को ये पावर देता है कि किसी व्यक्ति के को parliament के अंदर दाखिला मिलेगा, नहीं मिलेगा, या रिमूव बाहर कर दिया जाएगा, उनको विड्रॉ कर दिया जाएगा। ये पावर किसके पास है? लोकसभा स्पीकर के पास है। और जो लोग आते हैं, जो विजिटर आते हैं, उनको स्ट्रेंजर कहा जाता है। और ये पावर लोकसभा स्पीकर के पास भी है, राज्यसभा के चेयरमैन के पास भी है। ठीक है, तो स्ट्रेंजर का क्या मतलब होता है? जो विजिटर होते हैं उनको स्ट्रेंजर बोला जाता है। अब इसी के अंदर 387 के सब क्लॉज 1 है, जिसके अंदर जो सेक्रेटरिएट होता है लोकसभा का, उसके पास भी पावर है किसी व्यक्ति को अंदर या बाहर कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी जो है, अभी लोकसभा के स्पीकर के पास तो मैटर पहुंचा नहीं था, अभी तक तो यही सब सारा मैटर घूम रहा था। लेकिन अब लोकसभा स्पीकर ने इस पर बहुत ज़्यादा एक्शन लिया है, बहुत सारे लोगों को बाहर निकाला जा रहा है कि भाई आपने ऐसे कैसे, आपने कैसे पास जारी कर दिया। बहुत लोग हल्ला गुल्ला भी मचाए हुए हैं कि भाई कैसे parliament में घटना हो गई, ये घटना तो बहुत बड़ी घटना है, तो ये सरकार को ध्यान देना चाहिए, सरकार बहरी है ऑन that. सरकार ने कोशिश किया है, जांच बैठाई गई है, पूरी तरीके से इनको आतंकवादी जैसा ट्रीट किया जा रहा है, इनके ऊपर केसेस चल रहे हैं, लेकिन सवाल फिर से रह जाता है, किसकी मानसिकता थी, कौन व्यक्ति था जिसने parliament में हमला करवाया। ठीक है, तो इतनी सी बात। Thank you so much for watching. बहुत ज़बरदस्त तरीके से हम लोग इसको डिस्कस कर रहे हैं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट इशूज़ हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। उम्मीद है ये सारे इशूज़ आपको बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम भी आ रहे होंगे, बहुत सारे स्टोरीज़ आपको समझ में आ रही होंगी जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ आपके साथ। अगर आपको लगता है कि ये सारे वीडियोज़ आपके लिए बेनिफिशियल हैं तो please let me know in comment section, ताकि ऐसी वीडियोज़ ढेर सारी आपको मिलती रहें।
क्या आप भी एस्पायर करते हैं इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में ऑफिसर पद पर सिलेक्शन पाने के लिए? अपनी मंजिल को आसान बनाएं Centurion Defence Academy के साथ वह हिस्सा बने हमारे माउंटेन ऑफ सिलेक्शंस का। Screening test, psychology test, personal interview, GTO, conference, CPSS का कंप्लीट गाइडेंस एवं इंडिविजुअल एंड पर्सनलाइज्ड फीडबैक ले इंडिया के most trusted and favourite SSB panel mentor से और इंश्योर करें अपने रिकमेंडेशन एंड सेल्फ कॉन्फिडेंस को अपनी अपकमिंग एसएसबी के लिए।